हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल द फोकस पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बहुत बुरी खबर लेकर के आए हैं आप बेरोज़गारों के लिए। बेरोज़गारी जो है दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, इसका कोई मतलब सुनवाई नहीं कर रहा है कि मतलब क्यों बढ़ रही है, क्यों ऐसा हो रहा है, ना ही इसे कंट्रोल किया जा रहा है। तो मैं आज आपको एक आंकड़ा दिखाता हूँ, न्यूज़ दिखाता हूँ कि बेरोज़गारी कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई है। तो देखिए, एनडीटीवी खबर है, इसका हेडिंग है पिछले 45 साल में 2017-18 में सबसे ज़्यादा रही बेरोज़गारी। फिर अमर उजाला खबर देखिए क्या लिखा हुआ है, पिछले एक साल में 45 वर्षों के उच्चतम स्तर। तो मान लीजिए अमर उजाला हम न्यूज़ ओपन करते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या है पूरा डिटेल में खबर। तो देखिए इसका हेडिंग है पिछले एक साल में 45 वर्षों के उच्चतम स्तर पर पहुंची बेरोजगारी, विपक्ष का सवाल, हाउस द जॉब्स. तो ये पॉलिटिक्स तो चलता रहेगा, हाउस जॉब्स वगैरह छोड़िए, लेकिन बेरोजगारी जो है वो अहम मुद्दा बेरोजगारों के लिए बना हुआ है। पॉलिटिक्स वाले केवल राजनीति करेंगे और कुछ नहीं कर सकते हैं वो। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो बेरोजगारों का है, सरकारें आती हैं जाती हैं, ये झूठे झूठे वादा करेंगे और कुछ होगा नहीं। ये देखिए क्या लिखा है, लाखों पद खाली पर युवा बेरोजगार। भारत में बेरोजगारी की समस्या पिछले 45 वर्षों के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। नेशनल सैंपल सर्वे कार्यालय एनएसएसओ द्वारा जारी की गई एक सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ है। इससे केंद्र सरकार की परेशानी बढ़ सकती है। बिजनेस स्टैंडर्ड में छपी खबर के मुताबिक जुलाई 2017 से जून 2018 तक बेरोजगारी की सीमा छः दशमलव एक फीसदी पहुंच गई, जो उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर के बाद सबसे ज़्यादा। इसी डाटा को जारी न करने के फैसले के कारण ही राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के दो सदस्यों ने अचानक अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। बताइए, अब जो ऑफिसर्स हैं वो भी दबाव में है सरकार के कि आंकड़े जारी न करें ताकि सच्चाई सामने आ जाएगी। और यही कारण है कि दोनों लोगों ने क्या किया, इस्तीफा दे दिया ताकि उनकी ईमानदारी बनी रहे, वो फंसे ना। इस्तीफा देने वाले पीसी मोहनन और जेवी मीनाक्षी का कार्यकाल जून 2020 में पूरा होना था। आयोग में केवल यही दोनों गैर सरकारी सदस्य थे। शहरी क्षेत्रों में बढ़ी संख्या। रिपोर्ट में कहा गया है कि शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी की संख्या सात दशमलव आठ फीसदी रही, वहीं ग्रामीण इलाकों में यह पाँच दशमलव तीन फीसदी रही। रिपोर्ट में कहा गया नोटबंदी के चलते नई नौकरियों की संख्या में काफ़ी गिरावट आ गई थी, जो अभी संभली नहीं है। एक तरफ जहां जीडीपी की रफ्तार सात फीसदी से ज़्यादा है, वहीं बेरोजगारी के आंकड़े सरकार की परेशानी पर बल डालते हैं। पिछले एक साल में नौकरियां मिलने की संख्या एक दशमलव एक करोड़ कम हुई है। बताइए, हमारे प्रधानमंत्री जी चाय पे चर्चा कर रहे हैं, परीक्षा पे चर्चा कर रहे हैं, लेकिन कभी बेरोजगारी पर चर्चा नहीं कर रहे हैं कि एक बार बेरोजगारों का भी हाल जान लें। और ये कारण क्यों भी हम बता देते हैं कि कैसे इतना बढ़ गया बेरोजगारी। आप जानते हैं कि पिछले डेढ़ साल से एसएससी पे रोक लगा हुआ है, कोर्ट केस चल रहा हुआ है, और रेलवे की भर्ती 2015 में केवल एक आया था, 2013 के बाद वो एनटीपीसी वही एक भर्ती हुआ है, लगभग बारह हज़ार चौदह हज़ार पोस्ट जो भी था, उसके बाद कोई भर्ती नहीं हुई है। अब फिर चुनाव आते ही भर्ती आ गई हैं और ये भी लगता नहीं है कि चुनाव से पहले कंप्लीट होने वाले हैं, ये भी मात्र चुनाव के लिए ही किया जा रहा है हमारे ख्याल से। भले आप लोग इसे पॉलिटिक्स जोड़े, हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर बेरोजगारी के हिसाब से देखा जाए तो केवल चुनावी इंस्टेंट है और कुछ नहीं है ये।
क्योंकि अगर इन्हें कंप्लीट कराना होता तो कभी करा दिए होते। अभी चुनाव तक ले जाएँगे ताकि इनका वोट बैंक बने, और कुछ नहीं है। अब देखिए, विपक्ष ने कसा तंज। एनएसएसओ के आंकड़ों पर कई विपक्षी नेताओं ने सरकार के ऊपर तंज कसा है। कांग्रेस सदस्य राहुल गांधी ने लिखा है, no more jobs, how the job, 6.5 crore लोग एक साल में बेरोजगार हो गए हैं। No more jobs, the Führer promised us two crore jobs a year. Five years later his leaked job creation report card reveals a national disaster. Unemployment is at its highest in 45 years. 6.5 crore youth are jobless in 2017-18 alone. Time for no more to go. How's the jobs. इसके अलावा एक और नेता असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि जोश नहीं, लोगों को नौकरी की ज़रूरत है, जो कि नहीं है। तो फ्रेंड्स, नेताओं की बात छोड़िए, अगर हम अपने ऊपर ध्यान दें, बेरोज़गारों पर ध्यान दें, तो वाकई में बेरोज़गारी की जो हालत है बहुत ख़राब हो गई, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। कहीं भी कोई मतलब कोई वैकेंसी आ नहीं रही है, जो आ रही है फंस जाती है एक एक साल दो दो साल के लिए। तो ये हमारा देश का हाल हो गया है। और अगर इसमें सुधार नहीं किया गया सरकार की तरफ से, बेरोज़गारी की तरफ से आवाज़ नहीं उठाया गया, तो देश का हाल ऐसे ही होता रहेगा, बेरोज़गारी ऐसे बढ़ती रहेगी और कोई कुछ नहीं कर पाएगा। नेता लोग केवल वोट बनाते रहेंगे अपना और सरकार बनाते रहेंगे। और क्या होगा, सबसे बड़ा प्रॉब्लम किसी केवल बेरोज़गारों को होगा और किसी किसी को कोई नुकसान नहीं है। ये लोग चुनाव के टाइम फिर से वादे करेंगे नए नए और पूरा नहीं करेंगे, फिर चार साल झेल लेंगे, साढ़े चार साल, फिर वही नए वादे करेंगे। यही लोगों का काम है और बाकी कुछ करना नहीं है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम किसको हो रहा है, केवल बेरोज़गारों को। तो फ्रेंड्स, यही आज आपके लिए हम अपडेट लेकर के आए थे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको पल पल की अपडेट मिलती रहे। Thank you.